नमस्ते प्यारे विद्यार्थियों, आज हम bijganit algebra के इम्पोर्टेंट फार्मूले हैं वो आपको बताने वाले हैं। अगर ये सारे फार्मूले आप अच्छे से याद कर लेते हो, समझ लेते हो, तो फिर आपको bijganit के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में कोई भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इसमें देखिए, सबसे पहले हमारा जो formula बनता है वो होता है ए स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर, यानी ए की पावर दो माइनस बी की पावर दो। तो जिसका एक फैक्टर बनेगा ए प्लस बी पहले ब्रैकेट में और ए माइनस बी हो जाएगा दूसरे ब्रैकेट में, यानी A square minus B square हो तो आप इसको ऐसा यहाँ पर लिख सकते हो, यानी A plus B bracket A minus B यहाँ पर लिख सकते हो। लेकिन अगर A square plus B square होगा तो आप इसको ऐसा नहीं लिख सकते, तो ये ध्यान रखना है। नंबर दो, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। अब ये A square minus B square और ए माइनस बी का होल स्क्वायर दोनों अलग अलग है। वहां पर ए और बी दोनों का अलग अलग स्क्वायर था और यहाँ पर ए माइनस बी का होल स्क्वायर है। तो इसका यहाँ पर formula बनेगा ए स्क्वायर माइनस का टू ए बी और प्लस में आ जाएगा बी स्क्वायर, इसका formula ये बन जाएगा। नंबर तीन, जहां पर बनेगा ए प्लस बी का whole square, A plus B का होल स्क्वायर हो जाएगा A square plus two A B और प्लस बी स्क्वायर। नंबर चार, इसमें बन जाता आगे चल करके एक्स प्लस ए और ब्रैकेट एक्स प्लस बी, यानी यहाँ पर ये फर्स्ट पार्ट दोनों का सेम हो और सेकंड पार्ट दोनों का क्या हो, अलग अलग हो। तो इस टाइप का जो अपने पास बीजगणितीय formula बनेगा वो हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस एक्स ब्रैकेट में आ जाएगा ए प्लस बी और प्लस का ए बी। नंबर पाँच, यानी पावर दो के जो फार्मूले होते कंप्लीट हो गए। अब चलते हैं अपन पावर तीन की ओर, और पावर तीन में जो formula बनेगा वो बनेगा सबसे पहले ए प्लस बी का होल क्यूब। अब ए प्लस बी का जो होल क्यूब है इसका formula होगा ए की पावर तीन प्लस बी की पावर तीन प्लस थ्री ए बी और ब्रैकेट में आ जाएगा ए प्लस बी, इसका formula ये बन जाएगा। नंबर छः, यहाँ पर आप लिखेंगे ए माइनस बी का होल क्यूब और ए माइनस बी का होल क्यूब का formula बनेगा ए का क्यूब माइनस बी का क्यूब और माइनस में आ जाएगा थ्री ए बी और ब्रैकेट ए माइनस बी। इन दोनों में देखना परिवर्तन क्या हुआ, जब ए प्लस बी का होल क्यूब है यहाँ पर है ए माइनस बी का होल क्यूब, तो यहाँ पर ए वाले देखो सभी पॉजिटिव थे, लेकिन बी इसमें क्या था, नेगेटिव था, यानी बी किसका था, माइनस का। तो जहां जहां पर बी की पावर माइन मतलब विषम होगी वहां वहां माइनस हो जाएगा। देखो बी की पावर तीन थी जो कि विषम संख्या इसलिए माइनस, यहाँ पर बी ओनली एक ही बार था तो माइनस, और यहाँ पर भी बी एक ही बार था इसलिए माइनस। तो ये इसका फार्मूला यहाँ पर बन जाएगा। फिर इसके बाद में देखिए नंबर सात, अब यहाँ पर ए की पावर तीन और माइनस बी की पावर तीन आ जाए। यहाँ ए माइनस बी का होल क्यूब था, यहाँ पर ए और बी दोनों की पावर तीन तीन पर अलग अलग है। तो इसका फार्मूला होगा यहाँ पर ए माइनस बी यानी ब्रैकेट के साथ रहेगा, सेकंड ब्रैकेट में आएगा ए स्क्वायर और यहाँ पर प्लस का ए बी होगा और प्लस का हो जाएगा बी स्क्वायर। नंबर आठ, ए की पावर तीन प्लस बी की पावर तीन। अब यहाँ देखो माइनस बी क्यूब था, यहाँ प्लस का बी क्यूब है, तो इसमें क्या होगा कि जहाँ माइनस था वहाँ प्लस हो जाएगा, जहाँ प्लस था वहाँ माइनस हो जाएगा। ए माइनस बी को हम लिख पाएंगे ए प्लस बी और इस ब्रैकेट में हो जाएगा A square minus A B और प्लस का बी स्क्वायर। इसका फार्मूला यहाँ पर ये बन जाएगा। फिर इसके बाद में और बनता है ए की पावर तीन प्लस बी की पावर तीन प्लस सी की पावर तीन minus three A B C. तो यहाँ पर इसका फार्मूला बनता है a plus B plus C पहले ब्रैकेट में, सेकंड ब्रैकेट में आएगा ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus C square minus A B minus B C और माइनस ए सी। अब यहीं पर क्या होता है कि यदि कभी-कभी ऐसा भी देखने को मिलता है कि यदि a plus B plus C है ना वो किसके बराबर हो जाए, जीरो के बराबर। A plus B plus C कौन सा, ये वाला, A plus B plus C ये वाला पार्ट अगर जीरो हो जाएगा तो इस कंप्लीट से गुणा होकर ये भी जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए A cube plus B cube plus C cube वो माइनस तीन ए बी सी और बराबर जीरो, तो माइनस तीन ए बी सी को बाहर निकाल देंगे ना तो ये प्लस का तीन ए बी सी बन जाएगा। तो इसी फार्मूले को यदि A plus B plus C बराबर जीरो तो A cube plus B cube plus C cube बराबर हम इसको थ्री ए बी सी भी यहाँ पर लिख सकते हैं। ये वाला फार्मूला बन जाएगा। कुछ फार्मूले और भी बन जाते हैं bijganit के, वो भी आप देख लीजिए ताकि ये सारे कंप्लीट हो जाए अच्छे से। फिर आ जाएगा ग्यारह नंबर पर आपके पास ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर का अपन formula बना लेते हैं। ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यदि आप लोगों को बनाना हो ना यहाँ पर, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे कि ये जो है ना आपका ए प्लस बी का होल स्क्वायर, इसमें से अपन क्या कर देंगे, टू ए बी को माइनस कर देंगे, तो ये A square plus B square का formula बन जाएगा। अब आप होगे ये कैसे बना, तो देखो ऐसा formula हमने ऊपर बनाया था, ये रहा ए प्लस बी का whole square, A square plus two A B plus B square था ना, तो ये जो टू ए बी यहाँ पर किसका है, प्लस का, इसको अगर अपन इधर निकाल देंगे तो माइनस का हो जाएगा ना, और यहाँ पर कौन बचेगा, A square plus B square ही तो बचेगा, और कुछ थोड़ा ना बचेगा। तो देखो A square plus B square और ए प्लस बी का होल स्क्वायर और माइनस का टू ए बी। अगर इसके साथ अपन ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर के साथ ए प्लस बी का होल स्क्वायर ना लेकर के अगर ए माइनस बी का होल स्क्वायर लें तो इसका प्रसार होता है ए का square plus B square minus का टू ए बी होता है, तो इसलिए हम इसमें क्या कर देंगे, प्लस का टू ए बी कर देंगे। तो ये bijganit के हमने टोटल यहाँ पर बारह फार्मूले आपको बताए हैं। अगर आप इन बारह फार्मूलों को याद कर लेते हो तो bijganit यानी algebra के अधिकतम जो क्वेश्चन है ना वो आप आसानी से सोल्व कर पाओगे। यदि आपको ये फार्मूले अच्छे लगे हो, समझ में आए हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।